तो दोस्तों स्वागत है आपका techvilla यूट्यूब चैनल में। दोस्तों वैसे तो हमारे जो शरीर का स्ट्रक्चर होता है उसको अगर हम देखना चाहते हैं, जानना चाहते हैं तो हमें अधिकांश जो है डॉक्टरों के पास जाना होता है, चार्ट्स में देखना पड़ता है। लेकिन दोस्तों अगर आप उसको जो है नॉर्मली मोबाइल के अंदर में अगर आपको थ्री डी रूप में अगर आपके खुद के शरीर का स्ट्रक्चर देखने को मिल जाए, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, तो क्या कहना है। तो भाई इसीलिए जो है आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं Anatomy learning 3D app जो है इसके बारे में हम आज देखने वाले हैं। तो दोस्तों बेसिकली जो है Anatomy learning 3D app इस तरह का लोगो आपको देखने को मिल जाता है और लोगो से ही पता चल जाता है कि इसके अंदर में आपको क्या-क्या चीज़ें देखने को मिल जाने वाली है। तो दोस्तों हम इसको जो है डायरेक्ट ओपन कर लेते हैं और ले चलते हैं आपको इसके अंदर में। तो जैसे ही आप इस ऐप को ओपन करते हैं दोस्तों तो इसके अंदर में आपको बहुत सारे स्ट्रक्चर, आपके हेड एंड नेक का स्ट्रक्चर है ना, इसके अलावा आपका जो बीच का हिस्सा होता है रीढ़ के स्पाइनल वाला स्ट्रक्चर, लोअर लिम्ब का स्ट्रक्चर, बोन्स, कार्टेज का स्ट्रक्चर, तो ये सारा कुछ आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे मसल्स जो हैं वो आपके मसल्स पूरे शरीर में किस टाइप से होते हैं वो आप यहाँ देख सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें, क्योंकि दोस्तों इन चीज़ों को बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है, तो ये चीज़ें आपको इसमें से कुछ चीज़ें तो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, जिनको आप देख के बेसिक चीज़ें पढ़ सकते हैं। ज़्यादा डेप्थ वाली जो चीज़ें होंगी दोस्तों उसके अंदर में आपको यहाँ पे ज़्यादा डेप्थ जाने के लिए वहाँ पे कुछ पेड यहाँ पे दिए हैं, लॉक लगे हैं, जिनको लॉक को ओपन करने में आपको यहाँ पे जो है कुछ अमाउंट पे करना होगा, तभी आप उनको देख पाएंगे। तो चलिए ले चलते हैं आपको हेड एंड नेक वाले ऑप्शन में। सबसे पहले ही में चले आते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं हेड एंड नेक मतलब सिर और गर्दन। इसके अंदर का स्ट्रक्चर आपको अगर देखना है तो यहाँ पे ओवरव्यू वाला ऑप्शन है एक ऊपर है, इसके बाद में फ्रंटल बोन, इसके बाद में ऑक्टोपस बोन, तो अलग-अलग बोन्स जो हैं आपके सिर में भी दस प्रकार की बोन्स होती हैं। मुझे तो नहीं मालूम था क्योंकि मैं बायोलॉजी सब्जेक्ट से नहीं रिलेटेड हूँ, मैं साइंस से रिलेटेड हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ओवरव्यू पे जैसे आप क्लिक करते हैं तो एक थ्री डी आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाता है। नीचे देखेंगे यहाँ पे दो ऑप्शन है, एक तो आपका सेकंड जो नीचे ऑप्शन अलग से दिया गया है उसमें आपको यहाँ पे सिर्फ स्ट्रक्चर अंदर का दिखता है और एक दिखता है आउटर स्ट्रक्चर। तो जैसे जैसे आप उनको क्लिक करते जाएंगे तो धीरे धीरे स्ट्रक्चर उसमें जो है जुड़ता जाएगा। अब यहाँ पे एक नाइफ भी दी है दोस्तों, नाइफ वाले ऑप्शन से आप जो है डायरेक्ट इन स्ट्रक्चर्स में जो भी चीज़ें डिलीट करना चाहते हैं, कट करना चाहते हैं, वो कर सकते हैं। जैसे मैंने इस पर क्लिक किया तो ये देख सकते हैं अलग-अलग नाइफ से जैसे जैसे मैं क्लिक करते आ रहा हूँ वो हटते जा रहा है। ऊपर मैंने क्लिक किया तो सामने वाला जो एक बोन का पार्ट था वो वहाँ से अलग हो गया। नाइफ को हम बंद कर देते हैं और इसको दोस्तों आप अगर फिंगर से घुमाते हैं तो आप थ्री डी में देखिए कितना बेहतरीन तरीके से आप जो है स्ट्रक्चर इसका देख पा रहे हैं। आपकी खुद की बॉडी में कौन सा पार्ट कहाँ है, क्या है, कैसा होता है, ये सारा कुछ आप यहाँ देख सकते हैं। थ्री डी तरीके से दोस्तों आपको ये देखिए पीछे बैक हमारी जो है गर्दन के पीछे की जो हड्डियाँ हैं उनको आप यहाँ देख सकते हैं। प्लस कौन सी हड्डी को क्या कहते हैं उस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो ऊपर आप देख सकते हैं कि जैसे मैंने एक पे क्लिक किया तो उसका नाम ऊपर हमारे आ चुका है। दूसरी चीज़ों पे क्लिक किया तो यहाँ पे पार्शियल बोन जो है उसके बारे में आ गया। उसके बारे में अगर स्टडी करना है तो यहाँ ऊपर आप देख सकते हैं कि ये किताब वाला ऑप्शन है, जिस पर क्लिक करके आपको वापस से ये तीन चार चीज़ें आपको मिल जाती हैं, उससे जाके आप देख सकते हैं। नहीं तो बैक चले जाइए। इसके अलावा यहाँ पे और दूसरी अलग-अलग जो सिर्फ हेड के अंदर में कितने पार्ट्स होते हैं, अलग-अलग पार्ट्स को आप यहाँ पे अलग-अलग सेम तरीके से क्लिक करके उनको ओपन करके उनको इस तरह से घुमा के देख सकते हैं कि भाई ये ऐसा तरह होता है, इसकी यहाँ इतनी पतली होती है, यहाँ इतनी मोटी होती है, तो ये सारा कुछ आप देख सकते हैं। प्लस क्लिक करने पे आपको वो वहाँ पे उसका नाम दिखा देगा और ऊपर से आप उसको अलग से दो तीन ऑप्शन आपको वहाँ देखने को मिलते हैं, जिस पर क्लिक करके आप और डेप्थ के अंदर में उसको ले जाके देख सकते हैं कहाँ कौन सा पार्ट होता है, किस तरह से होता है, कहाँ कहाँ कौन से पॉइंट्स होते हैं, वो सारा कुछ आप यहाँ पे देख सकते हैं। क्योंकि मैं इस फील्ड से नहीं हूँ तो लेकिन इसीलिए मैं ज़्यादा आपको डिटेल में नहीं समझा पा रहा हूँ। जो लोग बायोलॉजी से रिलेटेड हैं उनके ये बहुत काम की है। जब वो बेसिक से स्टार्ट करते हैं तो डायरेक्ट आप किसी को चीड़ फाड़ तो कर नहीं रहे हो, लेकिन यहाँ पे थ्री डी रूप से आप उन चीज़ों को पढ़ सकते हो, देख सकते हो, सीख सकते हो। तो काफ़ी अच्छी ये ऐप है दोस्तों, और थ्री डी में आप जो है सबसे अच्छी बात है सारे पार्ट्स देख सकते हैं। और रिटर्न ले चलते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे आपको लोअर लिम्ब, बोन्स, कार्टेज, जॉइंट, है ना, जो भी आपको क्लिक करना है सिंपल सेम तरीके से आपको उस पर क्लिक करना है, उसके ओवरव्यू पे क्लिक करना है या मसल्स अटैचमेंट पे क्लिक करना है, और जब वो ओपन हो जाती हैं तो आपको सिंपली उनके एक एक पार्ट्स पर क्लिक करते जाइए और आपको उसके बारे में पूरा डिटेल पता चलते जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आपको इस ऐप को यूज़ करना है, जिसका नाम है Anatomy learning three D app.